सो हे गाइस, कैसे आप सब मेरे को कमेंट्स में जरूर से बताइएगा। एंड ये है Xiaomi का Mi 11i। वैसे आजकल Mi लगता नहीं है तो सिर्फ Xiaomi 11i बोलते हैं। एंड यहाँ पे मेरे पास ये ना ब्लू वाला वेरिएंट था एंड इसको मैं काफ़ी दिन से चला रहा हूँ। एंड फाइनली मैं अभी आपको वर्डिक्ट दे सकता हूँ कि इसका एक्सपीरियंस कैसा रहा हर एक चीज़ का। मतलब चाहे वो हम बात करें डिज़ाइन विज़ाइन का, चाहे हम बात करें कैमरा का, तो काफ़ी सारे लोग यहाँ पे कैमरा को बड़ा क्रिटिसाइज कर रहे थे। तो हम सारी सारी चीज़ें यहाँ पे बात करेंगे कि ये कैसा स्मार्टफोन है इन ओवरऑल। तो आपको क्या करना है, इस वीडियो को लाइक कर देना है क्योंकि ये वीडियो मैं बहुत मुश्किल से विदाउट फॉग लेकर आ रहा हूँ। आपका सब्सक्राइब भी मांगता है तो कर देना। तो चलिए सबसे पहले डिजाइन के बारे में बात करते हैं, बट पहले तारीफ करूंगा कि इन्होंने बैक कवर की क्वालिटी बहुत अच्छी दी है इसके साथ। तो इसको मैं अगर डाल रहा हूं तो आपको पता होगा इसमें कैमरा हम्प आता है काफ़ी अच्छा खासा, तो वो इससे छुप जाता है। तो आपको अगर टेबल वेबल पर रखना है तो ये वॉबल नहीं करता है, जो कि मुझे काफ़ी अच्छी बात लगती है। बाकी ओवरऑल अगर मैं डिज़ाइन के बारे में बात करूँ तो ये फोन आता है एकदम प्रीमियम क्वालिटी के साथ। गाइस पीछे ग्लास बैक लगा हुआ है कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का। आ, जो यहाँ पे फ्रेम है वो फ्लैट है, जो कि आजकल नया ट्रेंड चला है। एंड यहाँ पे जो फ्रेम फ्लैट भी है ना, इसके जो एजेस है वो थोड़े से राउंडेड हैं, जिसका मतलब ये एजी नहीं है, हाथ में कंफर्टेबल लगता है फोन। एक चीज़ बता दूं, छोटे हाथों के लिए शायद थोड़ा सा दिक्कत हो जाए क्योंकि थोड़ा सा इसका जो मतलब वेट है वो ज़्यादा है, मतलब और थोड़ा हेफ्टी लगता है। पर्सनली मेरे हाथ बड़े हैं और मेरे को थोड़े से हेफ्टी फोन्स पसंद आते हैं। थोड़ा पता लगता है ना हाथ में कुछ पकड़ा हुआ है, ऐसे नन्ही जाने नहीं पसंद आती भैया, हमें थोड़ी सी भारी भरकम चीज़ अच्छी लगती है। सो ये जो फ़ोन है ना, मुझे ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी में मुझे बहुत बढ़िया लगता है। 6.67 इंचेस की डिस्प्ले देखने को मिल जाती है, काफ़ी वाइब्रेंट डिस्प्ले है क्योंकि इसमें आपको एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलती है। बट सिर्फ इतना ही नहीं, इसके अंदर 120 हर्ट्ज का डिस्प्ले है जो कि काफी कमाल का डिस्प्ले है। और मैं बताऊं यार, आ, मैंने रिसेंटली Xiaomi में और भी फोन्स यूज़ किए थे, वन ट्वेंटी हर्ट्ज इवन की पोको में भी आ, थोड़ा लैगी था, बट यहाँ पर आके गेम चेंज हो चुकी है, इन्होंने बहुत इंप्रूव कर दिया। 120 हर्ट्ज मुझे कहीं पे भी कोई लैग या फिर बग नहीं फील होता, एकदम से स्मूथ आपको यहाँ पे लगेगा। चाहे आप सेटिंग्स मेन्यू में चले जाओ, चाहे आप ऐप ड्रॉर में चले जाओ, चाहे किसी ऐप में चले जाओ, वेल डन Xiaomi। यार इसमें आपको कलर्स अच्छे लगेंगे, अगर आप कंटेंट वॉन्टेंट देख रहे हो इस फोन के अंदर मजा आएगा, चाहे आप हमारी वीडियो देख रहे हो, चाहे आप दुबई को 8K में देख रहे हो, सो इट्स गुड, ठीक है। तो शेख वगैरह आप देख रहे हो, चाहे गुरुजी देख रहे हैं, तो मजा आने वाला है। इसके व्यूइंग एंगल्स अच्छे हैं, मैंने इसको साइड से भी देखा, नो प्रॉब्लम, कहीं से कलर टिंट नहीं आता, कहीं से कलर चेंज नहीं होते, अभी आपको कोई शेड वगैरह नहीं दिखता। सो अगर आप, मैं ऐसे भी देख रहा हूँ तो लास्ट आइकन को क्या प्यार से देख पा रहा हूँ कि एन टू टू वाली ऐप यहाँ पे पड़ी हुई है। या ब्राइटनेस के बारे में बात करूँ तो ओवरऑल बहुत अच्छी लगती है मेरे को। यहाँ पे जो ब्राइटनेस है इसको अगर मैं फुल कर देता हूँ भाई साहब बहुत ज़्यादा है, और इसको अगर मैं बिल्कुल मिनिमम कर दूं तो रात को अगर आप यहाँ पे चादर के नीचे किसी से बात करते हो कंबल में छुप के, तो भैया आपके लिए तो बहुत सही है। तो यहाँ पे बिल्कुल डिम हो जाती है, आपको लग रहा होगा स्क्रीन ऑफ है, बट ऐसा कुछ नहीं है। मैं इसको ऐसे ही यहाँ पे स्लाइड कर दूंगा तो देखो अभी दिखने लग गया है। सही है, डिस्प्ले में आपको ब्राइटनेस अच्छी मिल रही है, आउटडोर विजिबिलिटी अच्छी मिल रही है, पीक ब्राइटनेस 1200 की मिल जाती है, सनलाइट मोड देखने को मिल जाता है, रीडिंग मोड देखने को मिल जाता है। सो ओवरऑल कोई फीचर के ऊपर इन्होंने कमी नहीं छोड़ी है।
IP53 भी है गाइस, अगर आप सोच रहे थे ना बिल्ड क्वालिटी में मैंने आ, नहीं इंक्लूड किया, मैं भूल गया था, भूल जाता है इंसान हूँ यार। तो हाँ, थोड़ा बहुत डस्ट वगैरह या फिर स्प्लैश प्रूफ है यहाँ पे, अगर आप हल्का फुल्का छींटा उठा पड़ जाता है बारिश में थोड़ा बहुत तो दिक्कत नहीं है भाई। इसका मतलब ये नहीं है बाथ टब में लेके कूद जाओ। रेस्ट डिस्प्ले के ऊपर भी कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 है, यानी कि यह टफ है तो दिक्कत की बात नहीं है। चलो थोड़ा सा यहाँ पे हम बात करते हैं अभी परफॉर्मेंस के बारे में, क्योंकि इसके अंदर एक नया प्रोसेसर है जो कि डायमेंसिटी 920। मीडियाटेक यार आप एक चीज देखोगे, जितने भी हम फ्लैगशिप फोन्स यहाँ पे मिड रेंज फोन्स देख रहे हो ना, अभी के टाइम पे मीडियाटेक हमें स्नैपड्रैगन से ज्यादा दिख रहा है। हाँ, दो कारण है यहाँ पे, एक तो ये थोड़ा सस्ता मिल जाता है, दूसरी चीज ये बहुत पावरफुल हो गया है। ये मीडियाटेक पुराने वाला रहा ही नहीं है, मीडियाटेक एकदम से चेंज हो चुका है, मीडियाटेक के प्रोसेसर काफी तगड़े हैं। सो गाइज यहाँ पर अगर आप बहुत ज़्यादा वीडियो गेम्स खेलते हैं, अगर आप बीजीएमआई वगैरह खेलते हो तो मैं आपको बता दूं हाई सेटिंग्स मिल जाते हैं, आप 60 FPS खेल सकते हो, अनलॉक्ड है यहाँ पे एंड डेफिनेटली मज़ा आता है, एकदम लैग फ्री गेमिंग देखने को मिलती है, कहीं पे कोई स्टटर्स नहीं, कुछ नहीं। So Dimensity 920 is a fun to use and general performance में तो कोई दिक्कत है ही नहीं, मैंने स्पीड टेस्ट किया है सेवन सेवन एट जी के साथ, आप जाके देख सकते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है। और अगर अभी तक आप वीडियो देख रहे हो तो फिर बात ही क्या है, मतलब पसंद आ रही है तो सब्सक्राइब कर लेना चैनल को, बेल बटन दबा देना। एंड अच्छी बात एक और कि UFS 2.2 देखने को मिल जाता है इसके अंदर, और मैंने जितना ऐप ओपनिंग देखा है बहुत ज्यादा फास्ट है। एंड यार रैम मैनेजमेंट के बारे में बात करते हैं, किसी टाइम पे Xiaomi की रैम मैनेजमेंट मुझे इतनी पसंद नहीं थी पर्सनली, बट यार स्पीड टेस्ट अगर आप देखोगे तो देखोगे मैंने जितनी चीजें खोली थी सबकी सब मेमोरी में रहती है। एंड यार जब आप गेम वगैरह खेलते हो या फिर आप कंटेंट अगर आप देख रहे हो तो आपको स्पीकर्स अच्छे चाहिए होते हैं, तो इसमें नीचे भी स्पीकर है, ऊपर भी स्पीकर है। Xiaomi की खास बात यह है कि ईयर पीस में स्पीकर नहीं देते, ये ऊपर देते, सिमेट्रिकल होता है, which is a nice thing. And यहाँ पर स्पीकर्स जो हैं वो लाउड हैं, क्लियर हैं, बहुत मजेदार हैं। एंड नेक्स्ट थिंग है ना, बहुत ज्यादा डाउट रहता है कि MIUI वाला फोन लें कि ना लें, क्योंकि इसको कई लोग मीम यूआई भी कह देते हैं, but still I want to say कि MIUI जो है ना वो बहुत इंप्रूव हो चुकी है, स्पेशली ये 12.5 स्पेशल एडिशन आने के बाद। स्पेशल एडिशन नहीं, एनहेंस्ड एडिशन, हाँ एनहेंस्ड एडिशन। सो ये एनहेंस्ड नाम सही है क्योंकि काफी ज्यादा एनहेंस हो चुके हैं MIUI, आपको बहुत ज्यादा अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिल रहा है। मुझे यार MIUI के सीरियसली मेरे को यूआई इतनी पसंद नहीं आती थी, बट एक्चुअली मैं अभी नोवा लॉन्चर भरा हुआ है, मैं टेस्ट कर रहा था कि नोवा लॉन्चर इसके ऊपर कैसा परफॉर्म करता है, बट आपको अभी होम लॉन्चर भी सही हो गया है, आपको कहीं पे यूआई पे कोई लैग्स जल्दी नहीं देखने को मिलते, नहीं तो पहले बहुत बगी होता था, बट आज के टाइम पे MIUI बहुत ज्यादा इंप्रूव्ड है। और कस्टमाइजेशन तो you know लोग MIUI को पसंद क्यों करते हैं, क्योंकि इसमें ढेरों फंक्शंस देखने को मिल जाते हैं, ढेरों कस्टमाइजेशंस मिल जाती हैं, बट अभी के हिसाब से कस्टमाइजेशन के साथ ये काफी काफी स्मूथ भी है। अभी नेक्स्ट चीज है, इतना सारा कुछ अगर माल मटेरियल दे दिया है तो ये लंबा भी चलना चाहिए, तो 5160 mAh की बैटरी देखने को मिल जाती है। अब जो हाइपर चार्ज वाला फोन है ना, उसके अंदर बैटरी छोटी है, चार्जर बड़ा है, पर इसके अंदर बैटरी बड़ी है, चार्जर छोटा है, पर चार्जर छोटा भी नहीं है, 67 वॉट का चार्जर है, उसको अगर कोई छोटा बोलेगा तो भाई मारूंगा मैं। <laughs> Sorry sorry but the thing is 5000 thousand M H की बैटरी पहली बात तो मेरी यूजेज पे ये डेढ़ दो दिन आराम से निकालता है। मैं सोशल मीडिया पे चला रहा हूँ, मैं छोटी मोटी गेम्स भी खेल लेता हूँ, थोड़ा बहुत वीडियोस बहुत ज़्यादा देखता हूँ। सो उस हिसाब से काफ़ी अच्छी बैटरी निकल रही है। अगर आप बहुत हैवी गेमर हो तो आई थिंक ये पूरा दिन निकाल देगा। और इसमें यार इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर नहीं है, ये थोड़ी सी शिकायत है मेरे सारे ब्रांड से। मतलब आप एमोलेड डिस्प्ले देते हो तो इन डिस्प्ले भी डाल दिया करो यार, मजा आता है। बट the thing is इसका जो साइड फिंगरप्रिंट स्कैनर है ना यहाँ पे, वो बहुत कन्वीनियंट लगता है मेरे को। आजकल सारे ये कर रहे हैं ना, तो कुछ ब्रांड्स हैं जो अभी भी पीछे दे देते हैं, वो पसंद नहीं आता। साइड वाला बहुत कन्वीनियंट भी रहता है और बहुत ज़्यादा फास्ट है इसके अंदर। सो कैपेसिटिव का फायदा तो रहता ही है भैया फास्ट फिंगरप्रिंट का। बाकी इसमें फोर जी प्लस देखने को मिल जाएगा, नथिंग टू वरी। और बाकी एक और चीज गाइस, इसमें हैप्टिक्स बहुत तगड़े हैं। मतलब आपको हैप्टिक्स जो मिल रहे हैं ना, एक तो आप कस्टमाइज कर सकते हो आपको कितने चाहिए, दूसरी चीज आपको वो घटिया वाले हैप्टिक्स नहीं है, वो जो ठक ठक की आपको मिले फीलिंग। यहाँ पे कमाल के हैप्टिक्स हैं, बहुत प्यारे लगते हैं जब आप यहाँ पे यूज करेंगे, स्पेशली गेम खेलते हुए भी बहुत अच्छे यहाँ पे फीलिंग आती है। थोड़ा अच्छी क्वालिटी का हैप्टिक्स का यूज किया है। इसमें आठ फाइव जी बैंड्स हैं, अब उसके बारे में ज़्यादा एक्सप्लेन मैं नहीं करूंगा। अभी देखो फाइव जी आया नहीं है इंडिया में, सो उसके बारे में क्या ही बात करनी है। तो गाइस अभी तक आप सोच रहे होंगे तारीफ ही तारीफ हो, फोन में मेरे को कोई कमी नहीं देखने को मिल रही, कमियां भी हैं। Let's talk about that. Earpiece के बारे में बात करते हैं। जिसका ईयरपीस है ना वो थोड़ा सा मडी आवाज आती है। मैं लाउडनेस की बात नहीं कर रहा, लाउड काफी है, वॉइस आपको समझ भी आ जाएगी क्या बात कर रहे हो, आप वॉइस कर लोगे प्रॉपर, बट यहाँ पर मेरे को थोड़ी सी मडी आवाज लगी। नेक्स्ट ईयर कैमरास पे चलते हैं। बहुत सारे लोग इसको क्रिटिसाइज कर रहे हैं कि इसका कैमरा बहुत बेकार है, यूज नहीं किया जा सकता ऐसा वैसा। सो 108 मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिल जाता है, अल्ट्रा वाइड है, मैक्रो है। और पहले तो मैं मैक्रो का बोलना चाहूंगा, Xiaomi इसके अंदर टेली मैक्रो आपने क्यों निकाल दिया, आई मिस दैट. जो आपका टेली मैक्रो है that's the USP of Xiaomi. 108 megapixel सुन के हमें लगता है मजा आ जाएगा, बट ठीक है, आप डिसेंट फोटोज खींच सकते हो इस फोन से। मैंने काफी अच्छी अच्छी फोटोज खींची भी है, बट द थिंग इज इसमें ह्यूमन फेस को ये ओवर शार्प कर देता है। अभी आप जिसको निकालोगे ना बॉक्स से, तो ये एस्पेक्ट रेशियो चेंज कर लीजिएगा इसकी, three by four, four by three जो भी होती है। एंड uh, मैं गलत बोल रहा हूँ, आपको पता है ना, वो वाली कर लेना, सिक्सटीन इस टू नाइन पे ये चल रही होगी। तो उसके बाद आपको थोड़ा सा पता चलेगा कि हाँ ओवर शार्पनिंग थोड़ी सी कम हो गई है, बट आपको स्टिल ह्यूमन फेस पे ओवर शार्पनिंग दिखेगी। आई थिंक यार एक अपडेट अगर ढंग से आ जाए ना तो ये वाली प्रॉब्लम दूर हो सकती है। बाकी अगर मैं बात करूं नेचुरल शॉट्स की, अगर हम बाहर जाते हैं तो इसकी dynamic range is okay, not the very best, but ठीक ठाक फोटोज ले लेता है, शेडोज में डिटेल थोड़ी बहुत निकाल देता है। बट अगर आप में थोड़े से अच्छे अच्छे स्किल्स हैं फोटोज खींचने के तो बढ़िया फोटोज आप ले सकते हैं, या ज्यादा बुरी फोटोज भी नहीं आती जितना हमने क्रिटिसाइज किया है इस फोन को। काफी डिसेंट फोटोज खींच देता है, ऐसा नहीं है कि यूजेबल ही नहीं है। सोशल मीडिया पे अच्छी फोटोज जा सकती है और मैंने काफी सारी ट्विटर के ऊपर डाली हुई है, नहीं फॉलो कर रहे हो तो कर सकते हो। बाकी इसमें ई आई एस है, मैंने वीडियोस बनाई है, सैंपल्स आप देख सकते हैं।
सो गाइस ये ten eighty p thirty F P S पे रिकॉर्ड हो रही है एंड आप चेकआउट कर सकते हैं कि ये कैसी बन रही है और क्वालिटी वाइज कैसी लग रही है आपको। ऑन डिस्प्ले मेरे को ओके लग रही है। मैंने थोड़ी सी ब्राइटनेस कम रखी हुई है इस टाइम पे, जिसकी वजह से मेरे को इतना पता नहीं चलेगा। बाकी कंप्यूटर में मैं चेकआउट कर लूँगा, बट आप मेरे को बता सकते हो कि क्वालिटी कैसी है और इस पर स्टेबल कितनी बन रही है वीडियो।
बाकी यार एक बार स्मूथ वाली वीडियो बना के देख लें, मतलब कि 60 एफ पी एस पे, तो ये आपको देखने को मिल रही है। बाकी माइक आउटपुट का, आउटपुट का आपको पता चल जाएगा कि आवाज़ कैसी आ जाती है। सो ये आप देख सकते हैं। बाकी ये जो मेरे मॉम ने किचन गार्डन बना रखा है उसकी भी आप झलक देख सकते हो यहाँ पे। सो गाइस ये फील्ड ऑफ व्यू देखने को मिल जाएगा अगर आप यहाँ पे व्लॉगिंग करना चाहते हो इस कैमरा के साथ। और यहाँ पे फ्रंट कैमरा मुझे जहाँ तक लग रहा है काफ़ी डिसेंट कलर्स प्रोड्यूस कर रहा है एंड काफ़ी अच्छी स्टेबलाइजेशन भी अगर आप व्लॉगिंग वगैरह करना चाहते हो। बाकी माइक का आउटपुट आउटपुट जो है वो मुझे नहीं पता है क्योंकि अभी इसे मुझे ट्रांसफ़र करना है।
यार मुझे सेल्फी काफ़ी अच्छी लगी है बैक कैमरा के मुकाबले में 16 मेगापिक्सल है, मैंने कह रहा बेस्ट है, but selfie comparatively back camera से मुझे ज़्यादा अच्छी लगी है। तो मैंने कुछ वीडियोस भी शूट करी हैं अपने चैनल के लिए, सो भाई साहब I was happy with that. So guys overall ये थी मेरी Xiaomi 11i की वीडियो मेरी तरफ से। तो ये सारे थे प्रोज एंड कॉन्स। कॉन्स थोड़े कम है बट मेजॉरिटी मैं एक चीज़ बोलूंगा, अगर आप बहुत ज़्यादा कैमरा एंथुसियास्ट हो ना, फिर आप Xiaomi 11 Lite 5G की तरफ जा सकते हो, जो कि एनी वाला है, एनी वाला हम कहते हैं ना वो new edition, new era edition, तो वो वाले के पास आप जा सकते हो, पतले फ़ोन के पास। बट अगर आप एक गेमर हो, आपको एक ओवरऑल धांसू फ़ोन चाहिए, कैमरा ज़्यादा यूज़ नहीं करते हो, मेरे को लगता है इसकी बैटरी बैकअप बहुत ज़्यादा तगड़ा है, इसमें परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा तगड़ी है डायमेंसिटी 920 की, फिर आप इसको देख सकते हो। तो यहाँ पर Xiaomi ने दोनों तरह के ऑप्शंस दे रखे हैं अपने बजट में। बाकी यार आप मेरे को कमेंट्स में बताना आपका क्या कहना है, मेरा तो इतना ही था इसके बारे में। मैं आपको मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, आई होप आप आओगे। And keep smiling and always take care guys, love you, bye bye.